Hello everyone, today we shall discuss question no.3 of exercise 6.2 of class 9. Dear friends, आज हम करेंगे question no.3 exercise 6.2, question no.3 में क्या हम देख लेते हैं? Question no.3 में in figure 6.30, if AB is parallel to CD, AB CD से parallel है, AF is perpendicular and CD, EF, यह जो EF लाइन है, perpendicular and CD, perpendicular मतलब होता है, यह 90 डिगरी होगा, and angle GED, GED, यह है 126 डिगरी, हम यह आप लेख लेते हैं, angle GED, मतलब यह वाला जो अंगल है, यह है 126 डिगरी, total 126 डिगरी, यह हमें given दिया हो हा है, आपको निकालना है, angle AGE, AGE, यह वाला अंगल आपको निकालना है, right, angle GEF, angle G, E, F, यह वाला अंगल निकालना है, G, E, F, ठीक है, और angle FGE, FGE, यह तीनों आपको निकालना है, ठीक है, तो हम किसे इसे कैसे solve करते हैं, पहले हम समझ लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर हम लिखते हैं, आप देख सकते हैं, अगर यह angle A, E, perpendicular to C, D होगा, तो यह जो angle A, F, E, D, यह 90 degree होगा, right, ठीक है, यह अगर 90 degree होगा, तो यह angle G, E, F, यह तोटल कितना है, 126 degree, तो angle GEF होगा, 126 के अगर 90 minus कर जाते हैं, तो यह वाला angle होगा, right, तो इस तरह से हम इसे करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले हम इसे solve करते हैं, ठीक है, अब देखिए, किस तरह से हम इसे solve करते हैं, सबसे पहले हम करेंगे, solution, किस तरह से हम इसे solve करते हैं, देखिए, सबसे पहले हम लिख सकते हैं, कि, यह EF, लिश सकते हैं, EF, EF, यह जो लाइन है, perpendicular on CD, EF is perpendicular on CD, अगर EF perpendicular on CD है, तो हम लिश सकते हैं, angle FED, F, ED is equal to 90 degree, राइट, यह 90 degree है, पता चल गया, आपको निकालना है, G, EF, राइट, angle G, EF, निकालना है, सबसे फ़रे, number one, angle G, EF, angle G, E, F, यह वाला निकालना है, ठीक है, हम देख सकते हैं, यह पर angle G, EF, plus angle FED, कितना है, 126 degree, तो हम लिश सकते, angle G, EF, plus angle FED, FED, यह दोना angle कितना दिया है, 126, यह given है, 100, यानि कि G, E, D के बराबर है, राइट, angle G, E, D, हम एक बर लिख देते हैं, G, E, D, राइट, तो F, फिर से देखते हैं, G, EF, plus angle FED, यह कितना का बराबर होगा, G, E, D, का बराबर होगा, राइट, तो हम G, EF, G, EF का बराबर कितना है, G, E, F हम निखालेंगे, angle G, EF, निखालेंगे, angle G, E, F, plus angle FED, FED का बराबर कितना है, 90 degree, plus 90 degree, is equal to angle G, E, D, G, E, D का बराबर है, 126 degree, that is 126 degree, तो हम एंगल GF निकले, अंगल GF, G E F is equal to, हम लिख सेकते हैं, 126 degree minus, यह प्लास से राइट साथ में आएगा, तो मिनस होजाएगा, minus 90 degree, हम यह आप मिनस करके भी दिखाते हैं, 126 degree से मिनस करेंगे 90 degree, right, तो होगा यह 6, 9, 10, 11, 12, 3, 36 degree, यह निकिए, अंगल G E F, यह हो जाएगा 36 degree, किदना होगा, 36 degree, right, अभी हम निकलाएंगे, A G, यह होगा निकला लेंगे, ठीक है, यह नमबर 2, अब देख सेकते हैं, कोई भी लाइन, दो लाइन अगर पैरलल होता है, right, पैरलल होता है, और यह एक टांसवर्स होता है, टांसवर्सल, right, तो यह जो अंगल है, और यह जो अंगल है, इसे हम बोलते है, आल्टार्नेट अंगल्स, पैरललाइन में आल्टार्नेट अंगल्स हमेशा इक्वेल होता है, तो हम आपर यह आपर देख सेकते हैं, अंगल A G E, A G E, A G E is equal to angle A G E, Is good angle G E D, G E D, G E D, क्यों होगा, हम देख सेकते हैं, अगर दोनों लाइन पैरलल होता है, जैसे AB है, और यह एक CD लाइन है, तो अल्टार्नेट इंटेरियर अंगल्स जो होता है, वो equal होता है, यह AB और CD पैरलललाइन है, यह वाला एक टांसवर्सल है, तो आल्टार्नेट इं तो यहां पर हम बोच सेखते हैं और और यहां पर देखिए फिर से एक बद दिखाते हैं क्योंको प्रेलायन्स में अल्टनेट इंटेरियर अंगल से होता है वो इक्यल होता है तो हम बोसेकते हैं अंगल अगल अग अगल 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 गे को बरबर होगा यह कितना है 126 degree 126 degree अब यह हमको निकालना है angle FGE यह वाला angle हमको निकालना है FGE FGE निकालेंगे कैसे निकालेंगे आप देखे यह वाला कितना है हम देख सकते हैं FGE यह वाला निकालना है यह हम और एक बार दिखाते हैं हमको निकालना है यह वाला angle FG यह बला हम देख से यह जो लाइन है ए जी एफ इस ट्रेट लाइन है तो दीस हैंगल प्लास दीस हैंगल हम क्या फाम कर रहा है लीनियर प्यर राइट तो हम बोच सकते हैं कि यह जो लाइन है 3 में नमबर 3 करेंगा भी बोच सकते हैं एंगल A, G, A, G, E, plus angle F, G, E, is equal to 180 degree, क्यों होगा, क्योंकि यह linear pair है, reason होगा, linear pair, linear pair, ठीक है, अब हम देखते यह line, A, G, E, कौन वाला है, A, G, E, यह point, यह angle, और F, G, E, F, G, E वाला line है, A, G, E, हमारा कितना है, 126 degree, तो यह पर लिख सेकते हैं, 126 degree, plus angle F, G, E, F, G, E, is equal to 180 degree, right, therefore, angle F, G, E, F, G, E, is equal to 180 degree, और यह जो 126 है, यह right side में गता हम, minus 126 degree, तो यह पर मैनस करेंगे, हम मैनस करके दिखाते हैं, 180 degree, और minus 126 degree, ठीक है, 4, 54 degree, right, तो यह पर ला angle होगा, हमारा 54 degree, तो बहुत easily हम इसे निकाल सेकते हैं, फिर चामारा एक बार दिखाते हैं, किस तरह से हम इसे निकालते हैं, ठीक है, तो easily पहले हम दिखा हैं, किस तरह से हम इसे निकालेंगे, तो देखिए आपर, ठीक है, यह देखिए, यह पर क्या दिया होगा, GED, GED कौन बहुत अंगल है, GED, यह पर 126 degree है, यह पर दिया होगा है, 90 degree है, 90 degree, तो यह पर अंगल निकालेंगे, यह पर दिया है, AB और CD pair lines है, pair lines अगर होता है, तो इसका alternate angle sequel होता है, तो alternate angles कुन बहुत है, AGE और GED, यह alternate angles है, तो अगर यह पर 126 degree होगा, तो AB 126 degree होगा, क्योंकि यह alternate angles है, ठीक है, और यह पर अंगल कैसे निकालता है, देखिए, यह पर अंगल, इस अंगल, FGE, तो हम देख सकते यह एक straight line है, तो this angle plus this angle linear pair होगा, 180 degree होगा, इसलिए हम लिखे है, 126 degree plus angle FG is equal to 180 degree, right, AG के value केतना है, 126 degree, तो FG के value को 180 minus 126 degree, that is 54 degree, इस तरह से हम पूरा अंगल को निकाल सकते हैं, Dear friends, if you like this video, please subscribe, like and share, thank you everybody for watching this video. Thank you. Thank you.